Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So as you all know that exam dates are finalized, तो डेट्स तो आ चुके हैं लेकिन फिलहाल टाइम टेबल जो है वो अभी तक हमें नहीं मिला है, तो जल्द से जल्द आपको टाइम टेबल मिल जाएंगे। तो बेसिकली जो TYBCOM की जो एग्जामिनेशन है अक्टूबर के मंथ में, फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में जो होने वाली है, फिलहाल आपके पास सबके पास तो डेट्स अवेलेबल होंगे, लेकिन आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि एग्जैक्टली ये जो टीवाई की एग्जाम्स है उसमें जितने सब्जेक्ट्स है आ, उन सब्जेक्ट्स को अभी कम टाइम में किस तरीके से पढ़े। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, लास्ट तक बने रहे। और अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो subscribe कर ले, because ऐसे ही informative videos, last minute revision videos आपको इस चैनल पे मिलते रहते हैं। तो बेसिकली अगर हम बात करें TYBCOM की, तो आपको दो थियोरी सब्जेक्ट्स है। One subject is economics, another subject is marketing. दूसरे जो आपके प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स है, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स की अगर हम बात करें तो we have financial accounting, we have cost accounting, and उसके साथ दो अप्लाइड कंपोनेंट्स हैं हमारे। दो अप्लाइड कंपोनेंट्स की अगर हम बात करें तो we have tax, we have computers, and उसके साथ अगर आपके कोई ऑप्शनल सब्जेक्ट्स होंगे जैसे कि कंप्यूटर्स के लिए आप ऑप्शनल में एक्सपोर्ट मार्केटिंग, मार्केटिंग रिसर्च, ऐसे बहुत सारे अल्टरनेटिव सब्जेक्ट्स होते हैं। तो हम ये डिस्कस करेंगे कि अभी आपकी लास्ट मोमेंट में पढ़ने की क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, किस तरीके से आप सारी चीजों को कम टाइम में पढ़े और किस तरीके से ये चैनल आपको हेल्प करेगा, ये सारे वीडियोस आपको हेल्प करेंगे, वो सारी चीजों के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, वहां से आप ऐप डाउनलोड कर ले। Last minute revision का ऐप भी अवेलेबल है प्ले स्टोर पे, वो आप डाउनलोड कर ले और वहां पे आपको बहुत सारे फ्री स्टडी मटेरियल मिल जाएंगे। काफी बेनिफिट होगा आपको ऐप डाउनलोड करने के बाद, तो वो डाउनलोड करना ना भूले। तो आगे अगर हम अभी बात करें कि एग्जैक्टली कि ये जो सब्जेक्ट्स है उसको किस तरीके से हमको पढ़ना है, तो देखो अगर आप अभी लास्ट मोमेंट में कुछ चीजों के ऊपर ध्यान दोगे तो आपको आ, सारे के सारे सब्जेक्ट्स के ऊपर ओवरऑल एक ट्रेंड पता चल जाएगा कि किस तरीके से हम फोकस कर सकते हैं, कैसे पेपर्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो सारी चीजें बताऊंगा। और एग्जाम्स के जो भी आपकी एग्जाम्स होगी उसके एक दिन पहले हम लाइव सेशंस भी लेंगे ताकि आपको ओवरऑल उस लाइव सेशंस का काफी बेनिफिट मिल पाए एंड आपको एग्जाम में जो आपके सिली मिस्टेक्स होते हैं वो आप अवॉइड कर पाए। तो सभी चीजें प्रोवाइड करने वाला हूं और ये सभी चीजें आपको फ्री में मिलने वाली है, कोई भी इसका कॉस्ट नहीं होने वाला। तो अकॉर्डिंगली subscribe करके रखे ताकि जब भी मैं लाइव जाऊंगा तो आपको उसका notifications time blue time to time basis पे मिलते रहे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मार्केटिंग सब्जेक्ट की। तो अगर हम मार्केटिंग सब्जेक्ट की बात करें तो marketing subject and economic subject, जो कॉमर्स का सब्जेक्ट है हमारा एंड जो इकोनॉमिक्स है, this two subjects are theory. अभी लास्ट मोमेंट में ये प्रॉब्लम होने वाला है कि लास्ट मोमेंट में इतना ज्यादा सिलेबस है, उसको किस तरीके से पढ़े, कैसे इतना पूरा बुक हम एक साथ पढ़ ले। तो देखो, पहले से आपने अगर पढ़ाई नहीं की है तो लास्ट मोमेंट में प्रेशर तो हंड्रेड परसेंट आपके ऊपर आने वाला है, लेकिन एक ओवरऑल स्ट्रेटेजी बना के पढ़ेंगे तो you can cover this two subjects also. तो सबसे पहली चीज, जिनको भी डर लग रहा है कि हमारा इकोनॉमिक्स पढ़ के नहीं हुआ है, हमारा कॉमर्स का सब्जेक्ट जो है मार्केटिंग वो पढ़ के नहीं हुआ है, तो क्या करें, किस तरीके से इन दोनों सब्जेक्ट्स के ऊपर फोकस करें। तो सबसे पहली चीज, अगर आप अभी चैप्टर वाइज पढ़ने जाओगे तो थोड़ा डिफिकल्ट लगेगा। अगर आप अभी सारे चैप्टर वाइज सारी चीजों को पढ़ोगे तो क्या होगा, डिफिकल्ट भी लगेगा, टेंशन भी आएगा और लास्ट चैप्टर तक आप पहुंच नहीं पाएंगे। तो आपको करना क्या है, आपको करना है सबसे पहले तीन, तीन से चार साल के यूनिवर्सिटी के पेपर्स लेने हैं। देखो, बहुत सिंपल चीज बता रहा हूँ, मैक्सिमम सिलेबस आपका कवर हो जाएगा इसमें से। थियोरी की बात हम करेंगे, प्रैक्टिकल्स तो मैंने बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी डाल के रखे हैं और भी कुछ आपको चीजें प्रोवाइड करने ही वाला हूँ। तो आपको करना क्या है, इकोनॉमिक्स का, because, uh, दो साल, दो से तीन साल कोविड में सब एग्जाम्स ऑनलाइन थे, तो वो, वो वहां वो तो पेपर आपको मिलेंगे नहीं। बिफोर कोविड, uh, जितने भी पेपर्स आपको मिलते हैं और आपको ये सारे पेपर्स लाइब्रेरीज में, आपके लाइब्रेरी के, कॉलेज के लाइब्रेरी में मिल जाएंगे। So whatever papers you get, वो सारे पेपर्स पहले कलेक्ट करें। तीन से चार साल के पेपर्स आप कलेक्ट करो, तीन से चार साल के पेपर्स को देखो, तीन से चार साल के पेपर्स में जो भी क्वेश्चंस पूछे हैं वो सारे क्वेश्चंस पहले पढ़ो। इससे फायदा क्या होगा, मैं ये नहीं कहता हूं कि वही क्वेश्चंस आपके पेपर में रिपीट हो जाएंगे, बट इससे आपको ये बेनिफिट मिलेगा कि आपका पूरा सिलेबस पढ़ के होगा। बिकॉज, uh, पेपर में जो क्वेश्चंस आते हैं that is module wise, first module से रहेंगे, सेकंड मॉड्यूल से रहेंगे, थर्ड मॉड्यूल से रहेंगे, फोर्थ मॉड्यूल से रहेंगे, अल्टरनेटिवली जितने भी आपके मॉड्यूल्स है उसमें से क्वेश्चंस आएंगे। तो जब आप क्वेश्चंस को पढ़ना स्टार्ट करोगे, we have options in the paper also, तो whenever you will start the questions which are already asked in the paper, तो उससे क्या होगा, उससे आपके सारे, सारे के सारे जो टॉपिक्स है वो कवर हो पाएंगे। और सारे के सारे जब टॉपिक्स आपके कवर होंगे तो एक अलग टाइप का कॉन्फिडेंस आप में आ सकता है कि यस, लास्ट मोमेंट में भी मेरे इकोनॉमिक्स का या फिर मार्केटिंग का सब्जेक्ट जो है मतलब पढ़ के हुआ। अगर आप अभी चैप्टर वाइज पढ़ते बैठोगे तो एक, एक एग्जैक्टली टाइम पे कवर नहीं हो पाएगा थियोरी सब्जेक्ट। तो थियोरी सब्जेक्ट जो बच्चों को डर है कि कैसे पढ़ना है, और, और रहा सवाल ऑब्जेक्टिव्स का, बिकॉज बहुत सारे बच्चे ये कहते हैं कि आ, how to study the objectives, how to study the theory question, तो उसके बारे में मैं इंडिविजुअल सेशंस लाऊंगा कि एग्जैक्टली कि ऑब्जेक्टिव्स और थियरीज के ऊपर क्या-क्या चीजें आपको कॉन्सेंट्रेट करने हैं। We are not here to discuss any important, हम लोग यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट को डिस्कस नहीं कर रहे, हम लोग ये डिस्कस कर रहे हैं कि एग्जामिनर की साइकोलॉजी क्या है, What kind of questions he is expecting from you, या वो किस तरीके के क्वेश्चंस पेपर में डाल सकता है, तो उसके बारे में एक डिस्कस करेंगे ताकि ओवरऑल आपको भी आइडिया आ जाए कि कौन से टाइप के क्वेश्चंस पे हमको ज्यादा फोकस करना है ताकि हम ये पेपर में अटेम्प्ट कर पाए। तो मैंने दो सब्जेक्ट्स के बारे में आपको बताया, आई होप कि आपको समझ में आया है। पहले क्या करेंगे, पहले आप अपने कॉलेज के लाइब्रेरी में से, आपके फ्रेंड्स में से जिसके पास भी अवेलेबल्स होंगे, यूनिवर्सिटी के जो पेपर्स है, मार्केटिंग के हो और इकोनॉमिक्स के हो, वो तीन से चार साल के जमा करें। ओल्ड सिलेबस का ना ले, जब से ये न्यू सिलेबस है तब से ले। तो एक दो तीन साल के पेपर आप अगर आपके पास रखोगे, वो दो तीन साल के पेपर साथ में रखो, वो सारे क्वेश्चंस को पहले आप पढ़ना स्टार्ट करो। टारगेट रखो हर दिन में कि ये आज, आज के दिन में हम पांच क्वेश्चंस पढ़ेंगे, छह क्वेश्चंस पढ़ेंगे, बिकॉज अभी आपको क्या है, अभी आपको ज्यादा टाइम देना पड़ेगा। अगर अभी आप ज्यादा टाइम नहीं देंगे तो काफी प्रॉब्लम अराइज हो सकता है। आप अभी कैलकुलेट कर सकते हो the number of days which are remaining and the number of subjects which you are going to study. तो नंबर ऑफ डेज को जब हम सब्जेक्ट से डिवाइड करेंगे तो यूजुअली हमें क्या होता है, टेंशन आता है। तो इसीलिए आप ये चीजों के ऊपर फोकस करेंगे। दो थियरी सब्जेक्ट्स के बारे, बारे में मैंने आपको बताया, और प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स जिसको डर लगता है, अकाउंट्स में डर लगता है, कॉस्टिंग में ऐसा लगता है कि मुझे कुछ नहीं आता है कॉस्टिंग, टैक्स में डर लगता है, नेवरदलेस मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं और बहुत सारे वीडियोस आने वाले टाइम में भी आपको मिलते रहेंगे, और उतने भी आप सारे वीडियोस को प्रॉपरली देखोगे, उसको भी अगर प्रॉपरली आप स्टडी करोगे तो बहुत अच्छे लेवल पे आपको इन वीडियोस का आपके एग्जाम में बेनिफिट मिल पाएगा। तो रहा सवाल फाइनेंशियल अकाउंटिंग का, कॉस्ट अकाउंटिंग का, टैक्सेशन का, तो हम बहुत सारे वीडियोस में आपको प्रोवाइड करने वाला हूं। एंड एग्जाम से जाने से पहले एक दिन हम लाइक लाइव सेशंस भी लेंगे ताकि उससे बहुत सारे बच्चों को जो है वो बेनिफिट मिल पाए। The reason is we are studying everything, we are learning everything, we are practicing everything, and what happens whenever we are going for exam, हम एग्जाम में जाके सिली मिस्टेक करके आते हैं। तो वो सिली मिस्टेक्स आप किस तरीके से अवॉइड कर सकते हैं, वो सारी चीजें आपको एक दिन पहले भी बताऊंगा। तो ये ओवरऑल आप अगर स्ट्रेटेजी को अभी फिलहाल फॉलो करोगे, ये आप अकाउंट्स में भी कर सकते हो। अकाउंट्स में भी दो दो तीन तीन साल के पेपर ले लो, वो सारे क्वेश्चंस को देखो, उससे आपको एक ओवरऑल ग्रिप आ जाएगी, एक ओवरऑल आइडिया आ जाएगा कि एग्जामिनर किस तरीके के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस डाल रहा है पेपर में। बाकी अगर आपको हर टॉपिक पढ़ना है, मैंने अलग से एक प्लेलिस्ट ही बना के रखा है, हर टॉपिक आपको मिल जाएगा। तो आपके पास अभी ये कोई एक्सक्यूज नहीं है कि मेरे को कुछ आता नहीं है, कैसे हो पाएगा, कैसे हम एग्जाम्स में जाके प्रिपरेशंस करें या कैसे हम एग्जाम में जाके परफॉर्म करें। सो, बहुत सारे आपके पास ऑप्शंस अभी अवेलेबल है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो ऐप के बारे में मैंने बताया, ऐप भी डाउनलोड कर ले, वहां पे भी आपको एक लाइव सेशंस मिलते रहेंगे टाइमली बेसिस पे, ताकि जो जेन्युइन बच्चे हैं जो पढ़ना चाहते हैं उनका भी हम फिर ऐप में ऊपर लाइव सेशन को कंडक्ट करने वाले हैं।
I hope आज का वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा, कुछ इंफॉर्मेशन मिला होगा। तो इस तरीके से स्ट्रैटेजी रखो, अगर ऐसी स्ट्रैटेजी रखोगे तो आपको काफी अच्छा इसका बेनिफिट मिलेगा। और जो एक टेंशन है कि exam is coming, exam is coming, how to study, we are not aware about it, कैसे पढ़ना है, because after Covid of offline exam में प्रिपरेशन का स्टाइल थोड़ा चेंज हो जाता है। तो ये ध्यान रखें और ये वीडियो को अपने फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि जो लोग एग्जाम का टेंशन लेके बैठे कि किस तरीके से प्रिपरेशन करना है उनको भी इसका बेनिफिट मिल पाए। हम नए वीडियोस लेके आएंगे, नए वीडियोस आपको देने वाला हूँ, last minute revision के वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। तो अगर subscribe नहीं किया तो subscribe करें। नेक्स्ट रिवीजन वीडियोस के साथ मिलते हैं। Thank you all of you, bye bye.